सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को, साथ में इस बेल को ऐसा बजाइए कि दोबारा बजाने की आपको जरूरत ना पड़े। Hello guys, this is Yash and welcome to funny GK tricks. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मौर्य एम्पायर, यानी कि जो मौर्य साम्राज्य है उसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं। कोशिश करेंगे कि कोई भी चीज़ इसमें मिस ना हो। और देखिए लास्ट में वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से टेस्ट भी इंक्लूड किया है, प्रीवियस ईयर के उसमें सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए, तो वो टेस्ट भी आपको लगाना है। और साथ ही मैं कुछ आपको सीरियल्स, कुछ नाटक भी बताऊंगा जिसको देखने के बाद मौर्य साम्राज्य को लेकर आपका जो विजन है ना और अच्छे क्लियर हो जाएगा। तो चलिए बिना देरी किए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। हम लोग पढ़ रहे हैं मौर्य साम्राज्य के बारे में और बाकी ये जो ऊपर के टॉपिक है इनको हम लोग पढ़ चुके हैं और इनकी प्लेलिस्ट भी ऑलरेडी क्रिएट है, तो वहाँ से भी जाके आप इनको देख सकते हैं। तो देखिए हमारा जो सफ़र शुरू हुआ था वो प्रागैतिहासिक काल से शुरू हुआ था, मतलब अज्ञात काल से शुरू हुए थे। तो सिंधु घाटी सभ्यता हम लोगों ने घूम ली थी, देन हम लोग पहुँचे थे वैदिक सभ्यता के पास और फिर हम लोग आ गए थे हमारे प्राचीन इतिहास में। और महाजनपद काल में छठी शताब्दी को हम लोग देख लिए थे और मगध से हमने दोस्ती कर ली थी। देन आज हम लोग मिलने वाले हैं मौर्य साम्राज्य से, जो कि 323 ईसा पूर्व से लेके लगभग जो है एक सौ चौरासी ईसा पूर्व तक चला था। इसमें जो ये संगम काल है जिसमें चेर चोल पांड्या जो कि इसके समकालीन थे, इसको हम लोग जो है अलग से एक वीडियो में समझेंगे। ओके, आज फाइनली हम लोग बात करते हैं मौर्य साम्राज्य के बारे में। तो मौर्य साम्राज्य का बिल्कुल कंप्लीट पैकेज आपको इसमें देखने को मिलेगा, अच्छे से डिटेल में देखेंगे। ओके, अब हम लोग ये देखते हैं कि जो हमारे मौर्य साम्राज्य इसकी जानकारी हम लोग को कहाँ से मिलती है। तो इसके लिए दो सोर्स हैं, साहित्यिक स्रोत हैं और अभिलेख यानी कि जो इंस्क्रिप्शन है उससे हमको मौर्य साम्राज्य की जानकारी मिलती है। सबसे पहले साहित्यिक स्रोत को देख लेते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट है अर्थशास्त्र, जो कि चाणक्य द्वारा लिखा गया था और ये संस्कृत भाषा में लिखा गया था। इसमें आपको जो है पंद्रह अधिकरण देखने को मिलेंगे और एक सौ अस्सी प्रकरण और लगभग चार हज़ार श्लोक इसमें देखने को मिलेंगे। देखिए ये अर्थशास्त्र आपको इकोनॉमी से रिलेटिव नहीं था, सिर्फ आप देखेंगे कि ये इकोनॉमी और वहाँ की जो पॉलिटिकल कंडीशन है, उस समय समाज कैसा होता था, वहाँ पे जो राजनीतिक व्यवस्था है वो कैसे होती थी और एडमिनिस्ट्रेशन शासन कैसे चलता था, प्रशासन कैसे चलता था, वो सब के बारे में आपको अर्थशास्त्र में देखने को मिलेगा। देन बात करते हैं इंडिका। देखिए इंडिका जो लिखी थी वो मेगस्थनीज द्वारा लिखी गई थी और ये जो है ग्रीक लैंग्वेज में यानी कि यूनानी भाषा में इसको लिखा गया था। और ये जो मेगस्थनीज है इसको इंडियन हिस्ट्री का जो है फादर भी कहा जाता है, मतलब कि father of the Indian history कौन है, मेगस्थनीज है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। देखिए जो यूनानी लेखक थे स्ट्राबो, एरियन और जो प्लूटार्क थे और प्लिनी ने जो इंडिया के जो है महत्वपूर्ण अंशों के आधार पर जो है ये ग्रंथ लिखे थे। और इंडिका है, इंडिका में इन महत्वपूर्ण जो अंशों को ना हर जगह से एकत्रित करके शवान बेक, याद रखना है कौन, शवान बेक ने जो है एक नई इंडिका का संकलन किया था। ओके, तो नई इंडिका का संकलन किसने करा था, वो करा था शवान बेक ने, याद रखना है, क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद आप देखेंगे कि बहुत सारे बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं जिसमें आपके दीपवंश आ जाते हैं, महावंश आ जाते हैं और इनमें आपको देखने को मिलेगा कि जो अशोक है ना, अशोक बुद्धिज्म को सपोर्ट करते हैं, जो सम्राट अशोक है। देन आप लोग देखेंगे कि आ, मुद्रा राक्षस, ये भी एक टेस्ट है जो कि विशाखा दत्त ने लिखा था, इससे भी जो है हमको उस टाइम की जो है जानकारी देखने को मिलती है। देन अब हम लोग बात करते हैं अभिलेखों के बारे में। तो आपको मालूम है कि जो अशोक के छोटे छोटे अभिलेख, बड़े अभिलेख, ये सारे जो सोलह अभिलेख हैं उनसे भी हमको उस समय की जानकारी देखने को मिलती है।
और जो रुद्रदामन है उनका जूनागढ़ का अभिलेख, उससे भी हमको जानकारी देखने को मिलती है। देन बराबरा हिल्स करके जो है एक जगह है, वहाँ पर आपको गुफाओं में गुफाओं में इंस्क्रिप्शन देखने को मिलेंगे। उसमें आपको ये देखने को मिलेगा कि जो अशोक था वो जो आजीविका दर्शन है फिलोसफी, उसको सपोर्ट किया करता था। तो ऐसे कई सारे सोर्स हैं जिससे हमको जो है मौर्य एम्पायर की जानकारी मिलती है। आखिर ये जो मौर्य साम्राज्य था ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों था, हम लोग को क्यों इसको पढ़ना पड़ रहा है, शॉर्ट में इसको समझ लीजिए। इससे पहले हम लोगों ने मगध साम्राज्य के बारे में देखा था, तो मगध साम्राज्य का अगर आप विस्तार देखोगे ना तो वो लगभग इतना सा था हमारे इंडिया में। और उससे पहले हम लोगों ने सोलह महाजनपद को पढ़ा था, तो हमारा जो इंडिया था वो सोलह महाजनपदों में ऑलरेडी डिवाइड था। और ये जो सोलह महाजनपद थे ना, अपने आप में एक देश थे, अपने आप में एक स्वतंत्र राष्ट्र थे, जो कि आपस में साम्राज्य विस्तार के लिए लड़ते झगड़ते रहते थे। तो जब से मौर्य साम्राज्य आया, मौर्य साम्राज्य ने ये जितने भी हमारे सोलह महाजनपद है इनको आपस में एकीकरण करने का काम करा और एक देश, एक शासन और एक प्रशासन की नींव रखी। ये जो मौर्य एम्पायर था ये पांच प्रांतों में डिवाइड था। प्रांत मतलब उस समय के राज्य, ओके। पहला तो उत्तरापथ, उत्तरापथ जिसकी राजधानी तक्षशिला थी, तो इतना ऊपर उत्तर वाला जो एरिया है वो आपका उत्तरापथ कहलाता है। देन अवंती, अवंती जो कि जिसकी राजधानी थी उज्जैन, यहाँ पर आपको दिखेगा उज्जैनी, तो इतना पूरा एरिया आपका अवंती के क्षेत्र में आ जाता था। दक्षिणापथ, दक्षिणापथ में आपका इतना सो, जिसकी राजधानी थी स्वर्णगिरी, तो स्वर्णगिरी आपका यहाँ पर है, तो दक्षिण में जितना भी हिस्सा है वो आपका दक्षिणापथ कहलाता था, यानी कि दक्षिण प्रांत भी आप इसको कह सकते हैं। प्राच्य पथ जो था उसकी राजधानी थी कलिंग, कलिंग यहाँ पर आपका जो उड़ीसा वाला पूरा पार्ट है ये जो है आपका प्राच्य पथ कहलाता था। देन जो पूर्वी प्रांत था, पूर्व में ईस्ट में जो था वो था आपका जिसकी राजधानी थी पाटलिपुत्र, ये पूरा आपका पूर्वी प्रांत कहलाता था, जो कि मेन सेंटर था पूरे एडमिनिस्ट्रेशन का मौर्य साम्राज्य में। तो आप देख सकते हैं कि कितना सारा साम्राज्य विस्तार था जो कि पहली बार हमारे इंडिया में देखने को मिलेगा। और ये सब के पीछे जिसका साजिश थी या जिसका कहते हैं हाथ था या जिसकी सोच थी, वो थे हमारे इंडिया के सन्यासी जिसका नाम था चाणक्य। तो हमारी स्टोरी चाणक्य से ही स्टार्ट होती है, यहीं से हम लोग को पता चल सकेगा कि आखिर मौर्य साम्राज्य कैसे आया, कैसे कैसे जो है आगे इसका विस्तार होता गया। इनका जन्म 375 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र यानी कि पटना में हुआ था और इनका जो बचपन का नाम था वो था विष्णुगुप्त। ये जो थे तक्षशिला यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए गए थे, वहाँ से इन्होंने अध्ययन करा और फिर वहीं पर ये क्या प्रोफेसर बन गए। ओके, प्रोफेसर बनने के बाद कहा जाता है कि जो इनका नाम था वो चाणक्य पड़ गया। और चाणक्य नाम के लिए दो मत हैं, कुछ लोग बोलते हैं कि उनके जो पिता का नाम था वो चणक था, चाणक्य के नाम पर ही जो इनका नाम चाणक्य पड़ा। और कुछ लोग ये बोलते हैं कि ये जिस गाँव में रहते थे उस गाँव का नाम था चणक गाँव। ओके, तो वो गाँव के नाम पर इनका नाम चाणक्य पड़ा। और देन एक नाम और आता है कौटिल्य। तो कौटिल्य नाम उनका इसलिए पड़ा क्योंकि उनका जो गोत्र था वो कौटिल गोत्र के थे, तो उनके गोत्र के कारण उनका नाम कौटिल्य पड़ा। तो ये तीन नाम इंपॉर्टेंट है, मैटर नहीं करता कि ये क्यों पड़ा था, लेकिन आपको ये तीन नाम याद होना चाहिए कि ये एक ही इंसान के। ओके, इसके बाद जो ग्रीक के ज्योग्राफर थे, यूनान के ज्योग्राफर स्ट्राबो, स्ट्राबो ने भी इनको एक नाम दिया था, वो दिया था पालीब्रोथस। ओके, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। देन मुद्रा राक्षस जिसको जो है विशाखा दत्त ने लिखी थी, इसमें भी जो है चाणक्य को चार नाम दिए गए हैं, पियादामस और बिरिशाल और चंद्रश्री और कुलीन। तो ये नाम भी आप ध्यान रख सकते हैं। और जो शुरुआत के जो तीन नाम बोले थे वो तो आपको याद रखनी है, किसके हैं, चाणक्य जी के हैं। तो ये जो मौर्य साम्राज्य की स्टोरी है ये स्टार्ट किस तरह से होती है। जब ये चाणक्य तक्षशिला से पढ़ाकर वापस अपने घर पाटलिपुत्र आ रहे थे तो उस समय जो है घनानंद मगध का राजा हुआ करता था। तो घनानंद ने जो है अपने दरबार में जो है पंडितों की बैठक बुलाई थी, तो उसमें चाणक्य जी भी गए थे। तो चाणक्य जी को एक आम पंडित समझ के उन्होंने उनका अपमान कर दिया। बस फिर क्या हुआ, ये जो है अपमान को सह नहीं पाए और कमिटमेंट कर दिए। बोले कि जब तक मैं नंदवंश या पूरा जो नंदवंश है उसकी बाट नहीं लगा दूंगा ना, तब तक मैं अपनी चोटी नहीं बांधूंगा। बिल्कुल सिमिलर वैसा ही जैसे कि द्रौपदी ने बोला था कि जब तक दुशासन के लहू नहीं देख लूंगी तब तक चोटी नहीं बांधूंगी, बाल नहीं बांधूंगी। खैर, तो इस तरह से जो है ये संकल्प ले लेते हैं, कमिटमेंट कर देते हैं कि नंदवंश का अब जो है समूल नष्ट करके रहेंगे। फिर ये चंद्रगुप्त को ढूंढते हैं, चंद्रगुप्त को ढूंढने के बाद फिर नंदवंश पर आक्रमण करते हैं या मगध पर आक्रमण करते हैं और फिर चंद्रगुप्त मौर्य को फाइनली गद्दी पर बैठ जाते हैं, वहाँ का राजा बन जाते हैं। तो इस तरह से ये पूरी स्टोरी चलती है। आपको मौर्य साम्राज्य अच्छे से समझने के लिए कुछ एपिसोड जरूर देखना चाहिए, जैसे कि भारत एक खोज का 15, 16 और 17, 18, ये चार एपिसोड हैं जो कि दो चंद्रगुप्त मौर्य पर हैं और दो अशोक पर हैं। तो इनको आपको अच्छे से देखना है जिससे आपका जो विजन अच्छे से क्लियर होगा। और देखिए अगर मॉडर्न में आपको देखना है बहुत अच्छी ग्राफिक्स के साथ, वीडियो एडिटिंग वगैरह के साथ, तो देखिए भारतवर्ष एक सीरीज चलाई थी एबीपी न्यूज़ ने, उसमें अनुपम खेर जो थे एंकर थे, इसका आपका सेकेंड और थर्ड एपिसोड ये आप देख लीजिएगा। आपको बहुत सारे फैक्ट जानने को मिलेंगे उस टाइम के कि क्या क्या मौर्य साम्राज्य में हुआ करता था, आखिर चाणक्य ने कैसे तरह से जो है वहाँ पर पूरा कार्य करा था। इसके बाद पाटलिपुत्र तो आप देख ही सकते हैं, लेकिन इन दोनों के ये जो एपिसोड है ये आपको जरूर देखना चाहिए। अगर आपने इनको देख लिया ना तो मैं इतना आपको श्योर करवाता हूँ आपको मौर्य साम्राज्य रट जाएगा, आप इवन किसी को पढ़ा सकोगे मौर्य साम्राज्य के बारे में। ओके, और हाँ, अगर मौर्य साम्राज्य में आप थोड़ा सा एंटरटेनमेंट खोजना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोग ये वाले एपिसोड देख सकते हैं, ये दोनों एपिसोड। लेकिन मैं इतना ज़्यादा इस पर फोकस नहीं करूँगा क्योंकि आप लोग को मालूम है आज तक आ, आज अभी के जितने भी सीरियल्स वगैरह बनते हैं उनमें ग्राफिक्स वगैरह ज़्यादा होता है, सस्पेंस ज़्यादा क्रिएट करते हैं और इंटरटेनमेंट इतना डालने की कोशिश करते हैं कि लोग हमसे जुड़े रहें, आकर्षण ही आकर्षण उनमें देखने को मिलता है। इसलिए अगर आप अगर फालतू कोई फिल्म वगैरह दूसरी देखते हैं इंटरटेनमेंट के लिए जब फ्री होते हैं तो उसकी जगह आप इनको देख लेंगे तो कम से कम जो हिस्ट्री वाला माहौल है वो बना रहेगा। हाँ, और आपको देखना क्या है, ये चंद्र प्रकाश दुबे जी का जो ये चाणक्य एपिसोड आया था ये आपको देख लेना चाहिए। अगर आप यूपीएससी के स्टूडेंट है तो एथिक्स का भरपूर आपको मटेरियल देखने को मिलेगा और उस समय की पॉलिटिक्स के बारे में, उस समय की सोसाइटी के बारे में कैसे क्या व्यापार वगैरह हुआ करते थे वो आपको बहुत अच्छे से जानकारी होगी। तो ये तो आप देख सकते हैं, ये तो ये दोनों जो एपिसोड हैं सिर्फ इंटरटेनमेंट के लिए हैं और इंटरटेनमेंट के लिए आप वो देख लीजिएगा। बाकी अगर आप लोग एक या दो तीन एपिसोड में ही अच्छे से जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इन्हीं से देख सकते हैं। आपने इन दोनों ही एपिसोड को देख लिया ना तो मैं आपको इतना श्योर करवाता हूँ आप मौर्य साम्राज्य किसी को पढ़ाने लायक हो जाओगे, अच्छे से समझाने लायक हो जाओगे और आपको अपने आप ऑटोमेटिकली याद भी हो जाएगा। लेकिन इस वीडियो को आप पहले देख लेना पूरा, क्योंकि इसमें जो मैं टेक्स्ट रूप में उसको समझाऊंगा, फिर जब आप उसको वीडियो रूप में देखेंगे ना तो आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ओके, तो लास्ट में मैं एक सीरीज और बताऊंगा, वो अभी नई आई है, लेटेस्ट आई है और गवर्नमेंट ने अपने चैनल लोकसभा में भी उसको पब्लिश किया है। उसमें आपको भरपूर इंटरटेनमेंट तो देखने को मिलेगा, लेकिन स्टडी का मटेरियल भी बहुत आपको उसमें देखने को मिलेगा। तो वो मैं आपको अभी एंड में बताऊंगा जब टेस्ट लगाऊंगा उससे पहले, तो उसको आप देखिएगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में। 322 से लेके जो है दो तक इनका शासनकाल रहा है। तो चंद्रगुप्त मौर्य वो मौर्य वंश के प्रथम शासक और संस्थापक थे। देखिए इनके उपनाम से या और नाम से भी इनके और कौन कौन से नाम है वहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जैसे ये इनका नाम एक सिंहासना भी था और वीरशाला भी था और कुलीना भी था। ओके, तो ये नाम भी आप देख सकते हैं। और इनके जो पिता थे वो मौर्य वंश के क्षत्रिय के सरदार थे। ओके, और मुद्रा राक्षस जो कि विशाखा दत्त द्वारा लिखी गई है और कथा सरित सागर जैसे जो ब्राह्मण ग्रंथ है उसमें आपको मौर्य को जो है शूद्र का मानते थे। ये जो ग्रंथ है इनके अनुसार पुराणों में नंदों को शूद्र मानते थे तथा जो चंद्रगुप्त को नंद की पत्नी जो है मुरा मुरा से उत्पन्न मानते थे। इसलिए जो है मुर्रा मौर्य थोड़ा मिलता जुलता है ना, इसलिए इसका साम्राज्य मौर्य साम्राज्य रखा गया। कह सकते हैं कि जो यूनानी लेखक थे वो जस्टिन ने चंद्रगुप्त को जो है निम्न कुल का उत्पन्न बताया था। और जो स्पूनर थे, ठीक है, स्पूनर ने जो है इसे पारसी माना है। अब देखिए ये मैटर नहीं करता कि ये क्या थे, शूद्र थे या क्षत्रिय थे या ब्राह्मण थे। आपको ऑब्जेक्टिव में जो क्वेश्चंस आएंगे वो कुछ इस तरीके से आएंगे कि किसने क्या कहा है, किसने इनको शूद्र माना है, किसने किसने इनको पारसी माना है, किसने इनको जो है क्षत्रिय माना है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए जो रोमिला थापर थी उन्होंने मौर्यों को क्या बताया, वो वैश्य बताया है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। ओके, तो ये जो इनके पिता थे वो मौर्य वंश से बिलोंग करते थे, इसी के कारण जो है इस साम्राज्य का नाम जो है मौर्य साम्राज्य रखा गया। ओके, इसको आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के राज्य आरोहण के बारे में। तो चंद्रगुप्त मौर्य का जो राज्यारोहण है इसकी जो तिथि है वो दो सौ तीन सौ बाईस ईसा पूर्व मानी जाती है। देखिए 28 फरवरी सत्रह सौ तिरपन में सर विलियम जोन्स ने सर्वप्रथम उपरोक्त नामों का जो है समीकरण चंद्रगुप्त मौर्य से किया था। देन बात करें हम लोग कि जो साम्राज्य विस्तार के बारे में, तो देखिए आप लोग इस मैप में देख सकते हैं कि इसका चंद्रगुप्त मौर्य का इतना बड़ा साम्राज्य था। शुरुआत मतलब सारे महाजनपद को मिलाने की इनने कर दी, लेकिन ये जो कलिंग और मैसूर ये अपने आप में स्वतंत्र राष्ट्र है, जब अशोक आएंगे तो ये भी जीत लिए जाएंगे। तो ये जो साम्राज्य विस्तार के लिए जो जैन ग्रंथ है परिष्ठ पर्वन के अनुसार कौटिल्य ने जो है भूगर्भ से प्राप्त धन से जो है चंद्रगुप्त मौर्य के लिए एक सेना का निर्माण करवाया था। चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त और जो कौटिल्य ने सर्वप्रथम जो है 322 ईसा पूर्व में पंजाब पर जो है आक्रमण कर जो है वहाँ के यूनानी गवर्नर फिलिप्स की हत्या कर दी थी। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन आपके लिए माइंड में आता है कि फर्स्ट टाइम अटैक कहाँ पर करा था।
तो यहाँ पर आपको बता रहा है कि फर्स्ट टाइम गवर्नर कहाँ पर करा था, पंजाब के, पंजाब पर उन्होंने आक्रमण करा था। लेकिन एक महावंश है, महावंश जो कि बौद्ध टेक्स्ट है, उसमें ये बताया गया है कि जो फर्स्ट अटैक इन्होंने मगध पर करा था और जो सेकंड अटैक करा था वो पंजाब में करा था। फिर क्या करा था, पंजाब में करने के बाद वहाँ पे जीतने के बाद फिर उन्होंने मगध में वापस करा था, फिर वहाँ के साम्राज्य इनने संभाला था। समझ रहे हैं? तो आप लोग कह सकते हैं कि महावंश के अनुसार जो है फर्स्ट अटैक मगध में हुआ था, ठीक है। और पंजाब विजय के बाद जो है चंद्रगुप्त की जो है प्रथम विजय कही जाती है। और अगर आपसे पूछा जाए कि चंद्रगुप्त की प्रथम विजय कहाँ पर कौन सी थी, तो वो आप पंजाब को कह सकते हैं, ओके। और अकॉर्डिंग टू अगर महावंश बोले तो फर्स्ट अटैक कहाँ पर हुआ था, मगध में हुआ था, लेकिन वहाँ वो जीत नहीं पाया था, लेकिन पंजाब में जीत गया था, ओके। तो इसको आपको ध्यान रखना है। देन अब और बात करते हैं उसके बारे में कि पंजाब के बाद जो है चंद्रगुप्त तथा कौटिल्य ने पुनः 321 में जो है मगध पर आक्रमण कर, कर लिया था और फिर उसे जीत लिया था। मगध पर इस समय जो है अंतिम नंद वंश का शासक जो था वो घनानंद था। तो घनानंद को जो है पराजित करना था क्योंकि उसकी तो शपथ लेके रखी थी चाणक्य जी ने, ओके। और 305 बीसी में जो है सिकंदर का सेनापति था सीरिया के शासक सेल्यूकस निकेटर ने जो है सिकंदर द्वारा पूर्व में जो विजित राज्य थे यहाँ पर, तो वो भारतीय क्षेत्रों में आक्रमण कर दिया था किसने, सेल्यूकस निकेटर। क्योंकि इन राज्यों को तो जीते हुए काफ़ी टाइम हो गया था और सिकंदर चला गया था, तो फिर वापस जो है इसको जीतने के लिए सेल्यूकस को भेजा था किसने, सिकंदर ने। अब यहाँ पर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिकंदर ने आखिर आक्रमण कब किया था हमारे इंडिया में। तो बहुत सारे लोग ये, ये जो है इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय में जो है से, जो अलेक्जेंडर the great है, सिकंदर है, उसने आक्रमण किया था, बल्कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। उसके समय में जो है उसके सेनापति सेल्यूकस निकेटर ने आक्रमण किया था, और जबकि सिकंदर ने आक्रमण किया था 326 में। कब करा था, 326 ईसा पूर्व में करा था, और जब तो चंद्रगुप्त मौर्य जो है राजा भी नहीं बना था, ओके। तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये जो युद्ध हुआ था सिकंदर का, जब आक्रमण करा था, तो वो पोरस, पंजाब का राजा थे पोरस और सिकंदर दोनों के बीच में हुआ था। यहाँ पर आपको झेलम नदी देखने को मिलेगी, वो झेलम नदी के पास ही ये जो हुआ था युद्ध, ओके। और आपको ये याद रखना है कि ये जो सिकंदर था ये अरस्तु का शिष्य था, और अरस्तु प्लेटो के शिष्य थे, और प्लेटो किसके शिष्य थे, वो थे सुकरात के शिष्य। तो ये पूरी शिष्य परंपरा आगे चलती हुई आई थी, ओके। तो ये आपको ध्यान रखना है। देन जो सिकंदर था, सिकंदर को बेबीलोनिया, सिकंदर की जो मृत्यु हुई थी वो बेबीलोनिया में हो जाई, हो गई थी, 33 साल की उम्र में बीमार हो गया था, उसके कारण हो गई थी 323 ईसा पूर्व में, ओके। इसको आपको ध्यान रखना है। देन हम लोग बात करें जो सेल्यूकस था, सेल्यूकस निकेटर, तो उसका जो है चंद्रगुप्त के साथ जो है युद्ध हुआ था सिंधु नदी के किनारे। सिंधु नदी जो हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन जहाँ पर हुई थी वही सिंधु नदी है, ओके। तो यहाँ पर क्या हुआ था, इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ था, और इस युद्ध में जो है सेल्यूकस निकेटर जो था वो बुरी तरह से हार गया था।
ओके, और इसके बाद क्या हुआ, उनको संधि करने लग, करनी पड़ी, अपमानजनक संधि करनी पड़ी किसके साथ, चंद्रगुप्त के साथ। तो संधि में हुआ क्या था, इसकी निम्न शर्तें क्या थी। यहाँ पर सेल्यूकस ने अपनी पुत्री हेलेना यानी कि कार्नेलिया का जो विवाह है वो चंद्रगुप्त के साथ करवा दिया करवा दिया था। हालांकि चंद्रगुप्त इस विवाह को करने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन यहाँ पर चाणक्य जी ने फोर्स करा था। और यहाँ पर आपको पता इनकी जो चाणक्य की इनकी पॉलिटिकल जो है विचारधारा या थिंकिंग का यहाँ से आपको देखने को मिलता है, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य ऑलरेडी तैयार तो नहीं थे, लेकिन वो क्योंकि वो किसी और से लव करते थे जिनका नाम था समाग्री सुवासिनी, लेकिन फिर जो घनानंद था, घनानंद ने उससे शादी कर ली थी। ओके, तो देन चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या करा, हेलेना से शादी करी और इस तरीके से सेल्यूकस ने जो है अपने चार राज्य पौरोपनिषदी काबुल में जो, और आरकोशिया कंधार में, एरिया हेरात में और जेड्रोशिया बलूचिस्तान में चंद्रगुप्त को देने पड़े थे। ओके, चंद्रगुप्त तथा सेल्यूकस के मध्य जो है राजनीतिक संबंध जो है स्थापित हुए थे तथा एक यूनानी राजदूत जो कि मेगस्थनीज था, ये चंद्रगुप्त के राज के दरबार में रहने लगा था। तो ये जो मेगस्थनीज था ये जो है सेल्यूकस का क्या था, ये एक राजदूत था। ओके, आपको ध्यान रखना है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु मैसूर के श्रवणबेलगोला में चंद्रगिरी पर्वत पर हुई थी। इससे दक्षिण साम्राज्य के विस्तार की जानकारी मिलती है। मतलब इससे पता चलता है कि उनका जो साम्राज्य था ये दक्षिण तक, मैसूर तक फैला हुआ था। ओके, देन जो रुद्रवर्मन की जूनागढ़ अभिलेख से हमको ये पता चलता है कि जो चंद्रगुप्त मौर्य के गवर्नर थे पुष्पगुप्त, वो वैश्य ने वैश्य ने सौराष्ट्र प्रांत जो कि आज के समय का गुजरात है, वहाँ पर सुदर्शन झील का क्या है निर्माण करवाया था, याद रखना है। और रुद्र रुद्रदामन के जो जूनागढ़ के अभिलेख में ही उल्लेख मिलता है कि जो अशोक के गवर्नर थे तुषास्प, इन्होंने सुदर्शन झील का जो है पुनर्निर्माण करवाया था। तो सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण किसने करवाया था, वो अशोक के गवर्नर तुषास्प ने करवाया था, या अशोक भी कह सकते हैं कि अशोक का ही गवर्नर था ना, तो उन्हीं ने यह आदेश दिया होगा। देन रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख एकमात्र ऐसा अभिलेख है जिसमें चंद्रगुप्त और अशोक दोनों के नाम को एक साथ मिलता है वहां पर देखने के लिए। जैन जैनाचार्य भद्रबाहु जो थे उनसे प्रभावित होकर जो चंद्रगुप्त मौर्य थे उन्होंने जो है अपने जीवन के अंतिम समय जैन धर्म को स्वीकार कर लिया था। ओके, और फिर क्या हो गई थी उनकी वहीं पर मृत्यु हो गई थी मैसूर में, याद रखना है आप लोग को। ओके, ये और अगर हम लोग मूल्यांकन करना चाहें कि जो ये चंद्रगुप्त मौर्य था ये किस प्रकार का राजा था, तो देखिए एक ये एक अच्छा शासक था, एक अच्छा साम्राज्य विस्तारक आप इसको कह सकते हैं, और एक अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन, एक अच्छा जो है उस समय का प्रशासन इसने चलाया था। और ये भी कह सकते हैं एक लोक कल्याणकारी राज्य बनाने के लिए की शुरुआत यहीं से शुरू हुई, इसी ने ही करी थी। अब हम लोग बात करते हैं बिंदुसार के बारे में। तो इनका जो शासनकाल रहा था वो दो से लेके दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक रहा था। बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था और सम्राट अशोक का जो है पिता था। यूनानी इतिहासकार बिंदुसार को जो है अमित्र चेटस कहा है। और देखिए इनका और नाम था बिंदुपाला, बिंदुपाला भी जो है इन्हीं को ही कहा जाता है। देखिए इसका संस्कृत में अर्थ क्या होता है, अमित्र घात होता है। किसका, अमित्र चेष्टस का जो आ, संस्कृत में अर्थ देखें तो अमित्र घात होता है, अर्थात जो शत्रुओं का नाश करने वाला। ओके, शत्रुओं का नाश करने वाला। देन परिष्ठ पर्वन के में जो है बिंदुसार का जो नाम है आपको बिंदुसार देखने को मिलेगा। ओके, परिष्ठ पर्वन में।
दिव्य वादन के अनुसार जो है उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला में बिंदुसार के समय जो है दो विद्रोह हुए थे। सीरिया के शासक एंटियोकस प्रथम का जो राजदूत था डायनेमा, डायनेमिकस, ये बिंदुसार के जो है दरबार में रहता था। और यूनानी लेखक एथनेसिस के अनुसार बिंदुसार ने जो है पत्र व्यवहार के माध्यम से जो एंटियोकस था, एंटियोकस प्रथम से जो है तीन वस्तुएँ यानी कि अंगूरी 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 मदिरा और अंजीर तथा यूनानी दार्शनिकों की मांग करी थी। तो जो एंटियोकस प्रथम ने दो वस्तुएँ अंगूरी मदिरा और जो अंजीर, ये तो भिजवा दिए, परंतु यूनानी दार्शनिक की मांग को यह कहकर अस्वीकार कर दिया कि जो यूनानी कानूनों के अनुसार जो है दार्शनिक का जो है क्रय विक्रय नहीं किया जाता, मतलब जो फिलोसफर थे उनका जो है क्रय विक्रय नहीं कर सकते, बाकी जो ये, ये, ये जो थी ये तो वस्तुएँ थी, इनका क्रय विक्रय कर सकते थे। ओके, मिस्र नरेश टॉलेमी फ्लेडिफल्स जो थे द्वितीय, इन्होंने अपना राजदूत जो है डार्नियसिस को जो है बिंदुसार के दरबार में भेजा था। याद रखना है कि किसको भेजा था, डायनियसिस, डायनिसियस को। ओके, अब बात करते हैं हम लोग अशोक के बारे में। तो देखिए इनका जो कार्यकाल रहा था दो सौ तिहत्तर से लेके दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व तक रहा है। बिंदुसार की सोलह रानियां थी जिनसे एक सौ एक पुत्र हुए थे, जिनमें से अशोक जो था वो सर्वाधिक तेजवान था या सर्वाधिक योगी शासक था। अशोक का एक सगा भाई था जिसका नाम था विगताशोक। देखिए कहीं कहीं इसका जो नाम है सुष्मी, सुशीम के नाम से भी पुकारा जाता है। आप एपिसोड वगैरह देखेंगे तो उसमें सुशीम ही देखने को मिलेगा। तो ये जो सुशीम था, ये सुशीम जो है राजगद्दी पर बैठना चाहता था और इनके जो पिता थे बिंदुसार, वो भी सुशीम को ही बैठाना चाहते थे। अशोक को जो है वहाँ का जो है शासक नहीं बनाना चाहते थे मगध साम्राज्य का या जो मौर्य साम्राज्य का। ओके, बौद्ध जो अनुश्री है, बौद्ध अनुश्री के अनुसार जो अशोक ने अपने निन्यानवे भाइयों को जो है मारकर गद्दी पर, गद्दी प्राप्त कर ली थी। तो अशोक ने जो सुशीम है अपने बड़े भाई को ही मार दिया था और खुद ही जो है राज्यारोहण कर लिया था। ये बिल्कुल आपको यही जो हिस्ट्री है ना, जब आप औरंगजेब पढ़ोगे तो औरंगजेब के टाइम में भी ऐसे ही होता है। जो उनके पिता थे वो औरंगजेब को बनाना नहीं चाहते हैं, बनाना नहीं चाहते थे, उनके बड़े भाई दारा शिकोह को राजा बनाना चाहते थे, लेकिन औरंगजेब उनको मरवा के वापस जो है शासक बन जाता है, मतलब खुद शासक बन जाता है। तो ये जो है आपको हिस्ट्री वहाँ पर भी रिपीट होती हुई दिखेगी। ओके, तो ये जो अशोक थे, अशोक का जो सिंहासन, सिंहासन रोहण जो था वो दो सौ तिहत्तर बीसी में हो चुका था, और जबकि राज्याभिषेक जो था चार वर्ष पश्चात जो है दो सौ उनहत्तर बीसी में हुआ था। अशोक व बदान में, मदान माला में अशोक की जो माँ का नाम है वो सुबह, सुबह दांगी आपको बताया मिलेगा, या तो सुबह दांगी जो है उनका नाम इनको आपको अशोक बादान में देखने को मिलेगा। देखिए बहुत सारे सीरियल, सीरियल्स वगैरह में जो है धर्मा नाम बोला गया है इनका, ठीक है, तो डजेंट मैटर, आप अशोका बादान का अच्छे से याद रखना।
देखिए बौद्ध ग्रंथ के अशोक की में जो है कई पत्नियों के नाम देखने को मिलते हैं बौद्ध ग्रंथों में, जिसमें जो है असंगमित्रा हो गई, महादेवी, पद्मावती और जो तिष्य रक्षिता आपको देखने को मिलेंगी। अशोक के इलाहाबाद के कौशाम्बी अभिलेख में अशोक की एक ही रानी जो है कारुबाकी, उनका उल्लेख देखने को मिलता है। देखिए कारुबाकी, अगर आपने अशोका मूवी देखी होगी शाहरुख खान और जो करीना कपूर हैं, तो उसमें जो करीना कपूर वही कारुबाकी रहती है जो कि कलिंग में कलिंग कलिंग की राजकुमारी वगैरह राजकुमारी रहती हैं। ओके, तो वो मूवी भी आप देख सकते हैं, कहीं आपको बहुत सारी लिंक जो है इसी स्टोरी से होती हुई दिख जाएगी। देन अशोक के इलाहाबाद के कौशाम्बी अभिलेख में एक ही पुत्र तीवर का उल्लेख देखने को मिलता है। देवनाम प्रियदर्शी जो है अशोक का सर्वाधिक लोकप्रिय उपाधि है और इससे ये पता चलता है कि वो जो हिंदू धर्म था, हिंदू धर्म के से भी इन्फ्लुएंस था या हिंदू धर्म उसने बनाए रखा था, उसने एकदम से बाइकआउट उसको नहीं करा था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा जो था ये अशोक का साम्राज्य था, पूरा इतना बड़ा जो साम्राज्य था ये अशोक का था, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। मतलब चंद्रगुप्त मौर्य से ज़्यादा इसने साम्राज्य का विस्तार किया था। अशोक का अशोक का जो नाम है उसके चार अभिलेखों में मिलता है। अशोक के नाम जो है चार अभिलेखों में मिलता है, आपको ध्यान रखना है। गुर्जरा अभिलेख जो कि मध्य प्रदेश में है, मास्की जो कि कर्नाटक में है, नेतुर कर्नाटक में है और जो उडे गोलन है ये भी आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा। सर्वप्रथम 1915 में मास्की के जो लघु शिलालेख हैं, यहाँ पर जो है अशोक का नाम जो है वो पढ़ा गया था। कहाँ पर? सबसे पहले जो मास्की के लघु मास्की के जो लघु शिलालेख है उसमें, कहाँ पर है ये? कर्नाटक में। ओके, याद रखना है आपको यहाँ साइड। देन अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठ वर्ष बाद जो है दो सौ इकसठ बीसी में जो है कलिंग पर विजय प्राप्त करी थी। अशोक के कलिंग विजय की जो जानकारी है उसके तेरहवें दीर्घ शिलालेख में देखने को मिलती है। तो याद रखना है कलिंग विजय की जानकारी कहाँ पर देखने को मिलती है? तेरहवें दीर्घ शिलालेख में मिलती है। देखिए कलिंग विजय के पश्चात जो है अशोक ने बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था। देखिए एक तरीके से ये कह सकते हैं कि जो ये कलिंग का युद्ध हुआ था ये काफ़ी निर्णायक युद्ध था। इसके बाद से जो अशोक की पूरी लाइफ है ना वही पूरी तरीके से चेंज हो गई थी। ये जो कलिंग को, कलिंग आप देखेंगे जब पुराना, जब चंद्रगुप्त मौर्य थे वो बिंदुसार थे, ये जो कलिंग था, कलिंग को जीतना बहुत कठिन था, काफ़ी शक्तिशाली राज्य था उस टाइम का कलिंग। तो इवन जो जब ये जो लड़ रहा था हमारा अशोक, सम्राट अशोक, तो इसने लगभग अपनी पूरी सेना की ताकत झोंक दी थी इसको जीतने के लिए और वो बहुत खून खराबा हुआ। तो ये खून खराबा को, खून खराबे ने जो अशोक है, अशोक के दिल को झकझोर दिया और इसके बाद से जो है उसने वायलेंस करना छोड़ दिया, युद्ध की नीति को छोड़ दिया और फिर जाके उसने बौद्ध धर्म जो है धारण कर लिया। ओके, और हेनसांग, हेनसांग के अनुसार जो है उपगुप्त ने जो है अशोक को बौद्ध धर्म में क्या करा था, दीक्षित करा था। और इसका जो भाई था छोटा जिसका नाम था तिस्सा, उसने तो ऑलरेडी पहले से ही जो है बौद्ध धर्म को धारण कर लिया था।
तो यहाँ पर देखते हैं और यहाँ तक आपका जो है पूरा ये जो है इसका साम्राज्य था अशोक का, सबसे ज़्यादा बड़ा साम्राज्य आपको इसी का ही देखने को मिलेगा। और बौद्ध धर्म को राजधर्म घोषित करने वाला यही प्रथम शासक था। अब देखिए ये तीनों राजाओं के रिलीजियस से आपसे पूछा जा सकता है। जो चंद्रगुप्त मौर्य था उसने जैन धर्म आखिरी में धारण कर लिया था, तो आप कह सकते हैं वो जैन धर्म से बिलोंग करता था। और जो बिंदुसार था वो आजीविका से बिलोंग करता था, वो आजीविका को फॉलो करता था। आजीविका एक फिलोसफी है, वो भी एक अलग दर्शन है, अलग उसका एक समुदाय आपको देखने को मिलेगा। देन ये जो अशोक था, ये अशोक किसने, इसने बौद्ध धर्म को धारण कर लिया था, ठीक है। तो जे ए बी यानी कि जब से आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है, ओके। अब हम लोग बात करते हैं मौर्य साम्राज्य में केंद्रीय प्रशासन के बारे में, क्योंकि यही ऐसा साम्राज्य था जहां पर केंद्रीय प्रशासन की फर्स्ट टाइम नींव नींव रखी गई। इसमें स्टेट प्रशासन नहीं था, मतलब स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन नहीं था, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन था। मौर्यकालीन का जो केंद्रीय प्रशासन था वो कौटिल्य के सप्तांग सिद्धांत पर बेस्ड था, और जो राजा का जो पद हुआ करता था वो वंशानुगत होता था, यानी कि जो राजा का बेटा ही राजा बना करता था, राजा वो नहीं बनता था जो उसका हकदार होता था, ओके। राजा की सहायता से, सहायता के लिए जो मंत्री जिसको उपसमिति के नियुक्त की गई थी, और जिसमें आपके प्रधानमंत्री, सेनापति, युवराज और मुख्य समाहर्ता आदि होते थे, ओके। यूनानी इतिहासकार ने जो है अध्यक्ष को मजिस्ट्रेट कहा है। प्रमुख अध्यक्ष कौन कौन से होते थे? देखिए शुल्का अध्यक्ष जो कि व्यापार से प्राप्त कर चुंगी को एकत्रित करना इनका काम था, और पोताब अध्यक्ष जो कि मापतोल के जो है मान को नियंत्रित करने वाला होता था, सूत्रा अध्यक्ष जो कि वस्त्रोद्योग मंत्री होते थे, और सुना अध्यक्ष जो कि बूचड़खाने व चर्मोद्योग का अध्यक्ष हुआ करता था, लक्षणाध्यक्ष जो कि टकसाल के अध्यक्ष हुआ करते थे, अश्वाध्यक्ष जो कि घोड़ों की देखभाल करने वाला हुआ करता था, और हस्ताध्यक्ष जो कि हाथियों की देखभाल करने वाले होते थे, और आकार अध्यक्ष जो कि खान मंत्री हुआ करते थे। देन और देख लेते हैं कि जो मंत्री थे, मंत्री जो कि प्रधानमंत्री हुआ करता था, और उस समय तो प्रधानमंत्री का जो भार संभाल रहे थे वो चाणक्य ही संभाल रहे थे, ओके। पुरोहित, सेनापति को सेनाध्यक्ष बोला जाता था। युवराज ये राजे का, राजा का उत्तराधिकारी हुआ करता था, मतलब जिसको भी युवराज घोषित कर दिया जाए वो राजा के मरने के बाद वही उसका क्या बनता था, राजा बनता था वहाँ का। और सन्नी, सन्निधाता जो कि राजकीय कोष का अध्यक्ष हुआ करता था, समाहर्ता कर का संग्रह करता हुआ करता था, और देवारिक जो कि राज दरबार व सीमा व अन्य राजकीय द्वारा जो है संरक्षण, राज, अन्य जो राजा होते उनसे सीमाओं का क्या करता था, संरक्षण प्रदान किया करता था। देखिए ये जितनी भी चीज़ मैं बता रहा हूँ ना, डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आते हैं, आपसे पूछ लिया जाता है कि निम्न में से ये इन, ये क्या करते थे, ये क्या होते थे, ओके। और अंतवर्धिक जो कि अंतपुर का अध्यक्ष हुआ करता था, मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष हुआ करते थे। देन बात करते हैं अन्नपाल जो कि अन्न का उत्पादन व संरक्षण विभाग का प्रमुख हुआ करता था। कमांतिक जो कि उद्योगों व कारखानों का प्रमुख हुआ करता था। प्रतिष्ठा जो कि आधुनिक संभायुक्त के समान हुआ करता था। और दंडपाल जो कि पुलिस व अनुशासन विभाग का अध्यक्ष हुआ करता था। नायक नगर व रक्षक का अध्यक्ष हुआ करता था। दुर्गपाल जो कि राजकीय दुर्ग व रक्षकों का अध्यक्ष हुआ करता था। पौर यानी कि जो नगर का जो कोतवाल वो हुआ करता था। व्यवहारिक यानी कि मुख्य न्यायाधीश हुआ करता था। ये सब आपको याद रखना है। और हाँ, ये, ये जो लेक्चर है इसकी पीडीएफ आपको जो है हमारे telegram ग्रुप में मिल जाएगी, तो उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ओके।
बात करते हैं उस समय की जो सैन्य व्यवस्था वो कैसी थी। ओके, यूनानी इतिहासकार के अनुसार जो है चंद्रगुप्त की जो सेना थी छः लाख पैदल उसमें सेना थी और उसमें तीस हज़ार जो है अश्वारोही थे और नौ हज़ार गज सेना आपको देखने को मिलेगी और उसमें आठ हज़ार रथ सेना देखने को मिलेगी। मेगस्थनीज के अनुसार सेना की जो देख रेख के लिए जो है एक अलग से विभाग बनाया गया था और इस विभाग में लगभग जो है तीस सदस्य देखने को मिलेंगे। कौटिल्य के अनुसार जो है राजा को सभी वर्गों में लोगों की सेना नियुक्त करना चाहिए था और कौटिल्य के अनुसार जो है राजा की, राजा को परिस्थिति के अनुसार तीन प्रकार के युद्ध करना चाहिए थे, प्रकाश युद्ध, कूट युद्ध और तुषी युद्ध। तो याद रखना है, आपसे पूछा जा सकता है कि कौटिल्य के अनुसार जो है आ, उन्होंने कितने युद्ध के बारे में बताया, राजा को कितने युद्ध करना चाहिए। प्रकाश युद्ध यानी कि जो आमने सामने का युद्ध होता है, कूट युद्ध यानी कि चालाकी तथा छलबाजी से जो युद्ध होता है, और तुषी युद्ध जो कि अनुप्रस्थ युद्ध होता है या शत्रु राज्य में गृह युद्ध का छिड़ छिड़वा देना, इससे ये वाले जो तीन युद्ध है इसके बारे में जो है कौटिल्य ने बात करी है या बताया है। ओके, तो इस तरीके से मालूम चलता है कि उस टाइम का जो शासन वगैरह हुआ करता था और या जो उस समय की जो सेना वगैरह होती थी आज के टाइम से कितनी सिमिलर आपको देखने को मिलती है। देन बात करते हैं गुप्तचर व्यवस्था यानी कि जो स्पाई की व्यवस्था जो होती थी, जासूसों की व्यवस्था। मौर्यकाल में जो है जनतांत्रिक परिषदों के अभाव के कारण जो है जनता के मनोभावों व विचारों व इच्छाओं व राजाओं के विरोधियों व विद्रोहों के अधिकारियों आदि के विषय में जानकारी प्राप्त करने के लिए जो है सुदृढ़ गुप्तचर व्यवस्था की जो है स्थापना की गई थी। स्पाई जो है वो अच्छे से छोड़े गए थे। अर्थशास्त्र में जो है गुप्तचरों को गुण पुरुष कहा गया है और स्ट्राबो ने गुप्तचरों को जो है इंस्पेक्टर कहा था। संस्था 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 उन गुप्तचरों को कहा जाता था जो कि एक स्थान पर रहकर जो है गुप्तचरी का कार्य करते थे। और जो संचरा था, संचरा उन गुप्तचरों को कहा जाता था जो राज्य में भ्रमण करते हुए जो है गुप्तचरी का कार्य करते थे और विदेशों में नियुक्त गुप्तचरों को जो है उभय वेतन कहा जाता था। तो आपसे ये सारी टर्म्स एक एक करके पूछे जा सकती हैं। उभय वेतन किसको कहा जाता था, संचरा या संस्था किसको कहा जाता था। तो संस्था किसको कहा जाता था, उन गुप्तचरों को कहा जाता था जो कि एक ही स्थान में रहकर गुप्तचरी करते थे। तो और वहाँ पर क्या वेश्याएँ वगैरह भी हुआ करती थी, वो भी गुप्तचर का काम करती थी। ओके, बात करते हैं न्याय व्यवस्था के बारे में। जस्टिस, जस्टिस मतलब कि वहाँ पे कोर्ट वगैरह कैसे क्या हुआ करते थे। ओके, मौर्य प्रशासन में जो है सबसे बड़ा न्यायालय जो है राजा का केंद्रीय न्यायालय ही होता था और ग्राम न्यायालय ग्रामिक ग्रा, ग्रामिक ग्राम वृद्ध परिषद की सहायता से जो है न्यायालय का, का जो है कार्य करते थे। मतलब कि ग्राम पंचायत की एक तरीके से कह सकते हैं, वहाँ वहाँ उस टाइम भी नींव हो गई थी। फौजदारी न्यायालय जो कंटक शोधन कहा जाता था, जो फौजदारी न्यायालय उसको क्या कहा जाता था, कंटक शोधन कहा जाता था। दीवानी न्यायालय को जो है धर्म स्थायी कहा जाता था। और अशोक ने अपने राज्याभिषेक के छब्बीसवें वर्ष तक जो है पच्चीस बार जो है वृद्ध कैदियों को जो है वो रिहा किया था उसने। राजस्व व्यवस्था यानी कि जो उनका रेवेन्यू सिस्टम था वो कैसा था उसको भी देख लेते हैं। मौर्य काल में जो है वित्तीय राजस्व वर्ष जो है आषाढ़ की ज्येष्ठ तक होता था। भाग स्वतंत्र रूप से जो खेती करने वाले किसान से लिया जाने वाला जो है भूमि कर होता था। भाग क्या होता था, एक तरीके से जो लैंड टैक्स होता है, भूमि कर होता है, उसको भाग कहते थे। पूछा जा सकता है आपसे डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव में।
अशोक ने जो है लुम्बिनी का जो है भाग घटाकर एक वन बाय एट कर दिया था। और बात करें अगर बिक्री कर के बारे में तो यानी कि बेचने के लिए क्या क्या कर लगते थे, तो हिरण्य कर लगते थे जो कि नगद कर होता था, और उदक भाग जो कि सिंचाई कर हुआ करता था। आखिर वह सिटी का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा होता था? मौर्यकालीन नगर प्रशासन की जो है सर्वोत्कृष्ट जानकारी जो है हमें इंडिका से मिलती है, जो कि मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई थी। मेगास्थनीज ने जो है नगर प्रशासन के संबंध में जो है पोलीब्रोथा यानी कि पाटलिपुत्र का जो है विवरण दिया है। मेगास्थनीज के अनुसार जो है पोलीब्रोथा के जो है नगर प्रशासन के लिए तीस सदस्यीय एक सभा एक सभा थी, जिसने जो है पाँच पाँच सदस्य की छः समितियाँ हुआ करती थी। मेगास्थनीज के अनुसार नगर का जो प्रमुख अधिकारी है वो एस्ट्रोनॉमी होता था, ठीक है। प्रमुख अधिकारी कौन होता? एस्ट्रोनोमोई होता था, याद रखना है। अन्य प्रशासनिक इकाइयों के बारे में देख लेते हैं कि मौर्य काल में साम्राज्य प्रशासनिक सुविधा की दृष्टि से जो है अनेक प्रांतों में विभक्त था। प्रांतों को जो है चक्र कहा जाता था। तो चक्र किसको कहा जाता था? प्रांतों को कहा जाता था। मौर्य साम्राज्य अपनी पूर्णता के समय जो है पाँच चक्रों में विभक्त था। प्रत्येक चक्र में सम्राट का सम्राट के द्वारा जो है एक प्रांतपति नियुक्त की जाती थी और, और जिसे क्या कहते थे? कुमार कहते थे। तो कुमार किसको कहते थे? उसको कहते थे जो कि प्रांतीय में क्या है एक नियुक्ति या एक पोस्ट में उसको रखा जाता था सम्राट द्वारा। देन अब बात करते हैं अशोक के अभिलेख के बारे में। देखिए आपको मालूम है कि उसने बृहत अभिलेख, लघु शिला, लघु शिलालेख बनाए थे, जिनसे हमें उस साम्राज्य के बारे में काफ़ी सारी जानकारी देखने को मिलती है। अशोक के शिलालेख अभिलेख की जो खोज करी थी सर्वप्रथम टिफेन थेलर ने करी थी। याद रखना है आप लोगों को कि सर्वप्रथम अशोक के अभिलेख की खोज किसने करी थी? टिफेन थेलर नामक जो है एक पादरी ने करी थी 1750 ईस्वी में। सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप ने जो है अठारह में अशोक के अभिलेख को पढ़ा था। बहुत इंपॉर्टेंट है कि जेम्स प्रिंसेप ने सबसे पहले अशोक के अभिलेख को पढ़ा था। ओके, उन्होंने जो दिल्ली टोपरा, दिल्ली टोपरा जो अभिलेख है उसको पढ़ा था। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दिल्ली टोपरा। तो ये जो पूरी इमेज है इसमें आपको सारे जो है दिख जाएंगे। यहाँ पर गिरनार अभिलेख, सोपरा अभिलेख और ये कंधार अभिलेख आपको देखने को मिलेंगे। ओके, ये मैप को आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको रिवाइज करते रहिएगा। देखिए अशोक, अशोक के जो शिलालेख की जो मूल भाषा थी वो प्राकृत थी, ये भी पूछा जा सकता है। मूल भाषा क्या थी? प्राकृत थी। अशोक के शिलालेख में कुल जो है आपको चार लिपियों का प्रयोग देखने को मिलेगा, ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि और जो अरमाइक लिपि है और यूनानी लिपि। तो चार लिपि कौन कौन सी है? ब्राह्मी लिपि, खरोष्ठी लिपि, अरमाइक लिपि और यूनानी लिपि। देखिए एक एक करके जो है इनके शिलालेख के बारे में थोड़ा थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके दीर्घ शिलालेख के बारे में। तो देखिए दीर्घ शिलालेख प्राकृतिक चट्टानों पर जो है लिखे गए एक लंबे लेख लेख हैं और इनमें जो है प्रशासन व धर्म से संबंधित जो है लेख है और इनमें कुल जो है चौदह बातें, बातें हैं, ये लेख हैं और इसलिए जो है इन्हें चतुर्दश जो है लेख कहा जाता है। तो चतुर्दश लेख इनको किनको कहा जाता है? दीर्घ शिलालेख को चतुर्दश लेख कहा जाता है। और देखिए ये आठ स्थानों से प्राप्त हुए हैं। दीर्घ शिलालेख में जो है ब्राह्मी लिपि और खरोष्ठी लिपि का प्रयोग किया गया है। याद रखना है ब्राह्मी लिपि और खरोष्ठी लिपि का प्रयोग किसमें किया गया है? दीर्घ शिलालेख में किया गया है। बात करते हैं लघु शिलालेखों के बारे में। तो लघु शिलालेख भी जो है प्राकृतिक चट्टानों पर लिखे गए छोटे लेख हैं। इनमें जो है अशोक ने व्यक्तिगत जीवन से संबंधित जो है लेख हैं। ये अशोक के जो है व्यक्तिगत यानी कि इंडिविजुअल से संबंधित जो है लेख आपको देखने को मिलेंगे। और और जो इसमें जो है 20 से अधिक स्थानों पर जो है ये प्राप्त हुए हैं और इनमें जो है ब्राह्मी ब्राह्मी लिपि में लेख लिखे गए हैं। ये ये जो पूरे लघु शिलालेख हैं ये आपके किसमें, ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। देन दीर्घ स्तंभ लेख के बारे में बात करते हैं, जो पिलर वगैरह है ना, पिलर के बारे में। अभी तो हमने इंस्क्रिप्शन के बारे में बात कर दी, शिलालेख के बारे में। शिलालेख और स्तंभ लेख में क्या फ़र्क होता है? स्तंभ लेख मतलब एक तरीके से खंबा होता है, पोल, ठीक है। पोल में जो है लिखा हुआ रहता है, काफ़ी सारी चीज़ें उसमें बने रहते हैं, जैसे कि हमारा जो अशोक स्तंभ है आपने सुना होगा। और शिलालेख एक पत्थरों पे जो है, बड़े पत्थरों पे वगैरह पे लिखा हुआ चीज़ होता है, ठीक है। आई होप इसका डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। दीर्घ स्तंभ लेख के बारे में बात करते हैं तो ये पत्थर के स्तंभ पर जो है लिखे गए लंबे लंबे लेख होते हैं। इनमें जो है अशोक के प्रशासन, धम्म व संबंधित बातें आपको देखने को मिलेंगी। इनमें जो है अधिकतम सात सात बातें हैं, ओके। और जो सातवां लेख है, सातवें लेख में केवल जो है दिल्ली टोपरा स्तंभ में है, दिल्ली टोपरा जो कि दिल्ली के पास ही है, ये कुल जो है आठ स्थानों से प्राप्त हुए हैं और इनमें जो है ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है। देन बात करते हैं लघु स्तंभ लेख के बारे में। तो ये जो है ये पत्थर के स्तंभों पर लिखे गए छोटे लेख हैं और इनमें अशोक के जो है प्रशासनिक निर्देश हैं और ये जो है कुल पाँच स्थानों से प्राप्त हुए हैं, याद रखना है आप लोग को। और ये जो है केवल ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। अन्य बारे में बात करें हम लोग कि गुले गुहा लेखा जो कि बरवा जो कि बराबर की पहाड़ियों से जो है देखने को मिलेंगे। अशोक ने जो है चार गुफाएं बनाई थी, इसी में जो है ये लेख लिखवाए थे और ये द्विभाषिक लेख हैं। और सर सीयू क्यूना, सर जो सी क्यूना जो थे इससे प्राप्त जो हुआ है, ये इसमें जो है यूनानी के जो अरमाइक लिपि से लेख हैं, ओके। तो ये जो लेख थे हम लोगों ने थोड़ी थोड़ी एक ओवरव्यू इसके बारे में जान लिया। मौर्यकालीन के बारे में कब कब इसकी खोज करी, यहाँ से भी क्वेश्चन कई बार बन जाते हैं। जैसे कि शाहबाजगढ़ी, ये इसकी जो खोज करी थी वो करी थी आठ सौ छत्तीस में, जो कि खरोष्टी लिपि में। मानसरोवर आठ सौ नवासी नवासी वो खरोष्टी लिपि में, गिरनार आठ सौ बाईस ब्राह्मी लिपि में, ढोली ये भी ब्राह्मी लिपि में। तो इनको आप देख लीजिएगा, ओके, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ढोली और जौगढ़ से प्राप्त जो दीर्घ शिलालेख है, इसमें लेख नंबर जो ग्यारह, बारह और तेरह ये देखने को आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगे। बाकी जितने भी दीर्घ शिलालेख है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। यहाँ से दो पृथक लेख मिलते हैं, ओके। और बात करें पाकिस्तान से प्राप्त जो दीर्घ शिलालेख है उसकी जो लिपि थी वो खरोष्टी थी, याद रखना है आप लोग को। भाब्रू लघु शिलालेख में अशोक द्वारा जो बौद्ध धर्म में आस्था व्यक्त किए जाने का उल्लेख देखने को मिलता है। भाब्रू लघु शिलालेख में अशोक ने स्वयं को जो है मगध मगध का राजा कहा है, तो याद रखना है अशोक ने स्वयं को मगध का राजा किस शिलालेख में कहा है, तो भाब्रू लघु शिलालेख में कहा है, ओके। और जो येरागुडी से जो है दीर्घ व लघु शिलालेख जो है दोनों प्राप्त होते हैं। इलाहाबाद के कौशाम्बी में लघु स्तंभ लेख को जो है रानी का जो है अभिलेख कहा जाता है, ओके। रानी का अभिलेख किसको कहा जाता है, इलाहाबाद और कौशाम्बी से जो लघु स्तंभ लेख है उसको याद रखना है। प्रथम प्रथम पृथक अभिलेख में अशोक कहता है कि जो सभी मनुष्य क्या है वो मेरी संतान के समान है, ओके। तो ये किसमें कहता है, प्रथम पृथक अभिलेख में, ओके।
द्वितीय दीर्घ शिलालेख में अशोक द्वारा अपने साम्राज्य एवं पड़ोसी राज्य में मनुष्य एवं पशुओं की चिकित्सा का संबंध संबंध कराए जाने का उल्लेख देखने को मिलता है। रुमिनई रुमिनई देई स्तंभ में, लेख में राज्य अशोक द्वारा बलि नामक कर समाप्त करने करने एवं जो भूमि कर जो घटा है, लैंड टैक्स जो है, रेवेन्यू टैक्स जो होता है ज़मीन पे लगाया जाता है, उसका वन वन बाय एट करने का जो है उल्लेख मिलता है उसमें। पांचवा दीर्घ शिलालेख में अशोक द्वारा अपने अभिषेक के जो है तेरहवें वर्ष में जो है धर्म महामात्र नामक अधिकारी की नियुक्ति किए जाने का उल्लेख मिलता है। धर्म महामात्र का उल्लेख किसमें मिलता है? वो पांचवें दीर्घ शिलालेख में देखने को मिलता है। ठीक है, तेरहवें दीर्घ शिलालेख में जो है कलिंग युद्ध का वर्णन देखने को मिलता है और आपको मालूम है कलिंग युद्ध कितना इंपॉर्टेंट था। अब बात करते हैं वहाँ की आखिर सोशल स्टेटस या सोशल कंडीशन, सामाजिक व्यवस्था कैसी थी। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में जो है परंपरागत जो है चार वर्णों में लोगों को बांटा गया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। लेकिन जो मेगस्थनीज थे, इसने जो है जो चतुर्थ वर्ण है उसकी व्याख्या का उल्लेख नहीं किया है अपनी इंडिका की पुस्तक में। उसने आर्थिक आधार पर जो है ना भारतीय समाज को सात पार्ट, सात भाग में जो है डिवाइड कर दिया था। ये सात भाग इंपॉर्टेंट है, इससे डायरेक्ट आपको ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहला तो भाग था वो था दार्शनिक। देखिए इसके अंतर्गत पुजारी आते थे, भिक्षु आते थे और विद्वान आदि आते थे। दूसरा जो था वो था कृषक। मेगस्थनीज ने जो है सात वर्गों में जो है कृषकों की संख्या को सर्वाधिक बताया था। ओके, और बात करें जो पशुपालक, पशुपालक ये जो पशुपालन का कार्य करते थे। और चौथे होते थे व्यापारी शिल्पी, ये अधिकांशतः जो है नगरों में निवास करते थे। पांचवें होते थे सैनिक। समाज में किसानों के बाद जो है सैनिक का जो है सर्वाधिक संख्या में थे। और छठवां होता है निरीक्षक, ये समाज में जो है व्यवस्था का निरीक्षण करते थे। और सातवें होते थे मंत्री, समाज में इनके अंतर्गत जी जो है शासक वर्ग आता था। ओके, बात करते हैं दास प्रथा के बारे में। तो मौर्यकालीन जो समाज था यहाँ पर दास प्रथा जो थी वो प्रचलित थी। अब बात करते हैं वुमेन की कंडीशन के बारे में, आखिर स्त्रियों की दशा यहाँ पर कैसी थी। देखिए स्त्रियों की दशा में इसमें पहले की अपेक्षा जो है गिरावट देखने को मिलेगी। जैसे कि आप लोग मालूम है कि सिंधु घाटी सभ्यता तो मातृ सत्तात्मक थी, यानी कि माता की सत्ता होती थी उस टाइम। लेकिन फिर जब वैदिक सभ्यता में आते हैं तो वो क्या होती है, पितृसत्तात्मक हो जाती है। फिर जब हम लोग मौर्य सभ्यता या महाजनपद काल में आते हैं तो महिलाओं की कंडीशन जो है वो गिरती जाती है। देखिए ये जो महिलाएं थी, ये महिला आम समाज में जो है आठ प्रकार के जो है विवाह प्रचलित थे और ये जो महिलाओं को ना घर से बाहर जाने की आज़ादी नहीं होती थी। कनिका और वेश्या, ये दो प्रकार की जो महिलाएं थी ये इंटरटेनमेंट करने का काम करती थी, मतलब उनके दरबार में जो है इंटरटेन किया करती थी राजाओं वगैरह को। और उसके बाद जो है आप देखने को मिलेंगे कि विष कन्या के रूप में यानी कि जासूस के रूप में जो है महिलाओं का यूज़ किया जाता था उस टाइम। और विधवा और पुनर्विवाह दोनों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और जो पुनर्विवाह करने वाली जो स्त्रियाँ थी उनको पुनर्भू कहा जाता था, याद रखना है आप लोग को। और मेगास्थनीज ने ये कहा है अपनी पुस्तक में कि जो वुमेन और मेन थे इनको बराबर की शिक्षा दी जाती थी। और यहाँ पर आपको सती प्रथा का कोई भी उल्लेख देखने को नहीं मिलता है। सती प्रथा को मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपको ये डाउट ना हो जाए कि मौर्य सती प्रथा जो है मौर्य सभ्यता में स्टार्ट हो गई थी, मौर्य में नहीं, वो गुप्त में आपको देखने को मिलेगी। ओके, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो ये हो गया वहाँ की वुमेन्स की कंडीशन। देन बात करते हैं आर्थिक जीवन, आखिर उनकी इकोनॉमिकल कंडीशंस कैसी थी।
देखिए, कौटिल्य ने कृषि, पशुपालन व वाणिज्य को सम्मिलित रूप से जो है वार्ता का है। अगर आपसे पूछा जाए वार्ता क्या है तो ये कृषि, पशुपालन और वाणिज्य का सम्मिलित रूप है। मेगस्थनीज के अनुसार मौर्यकालीन भारतीय समाज जो था वो चार वर्गों में कृषकों की संख्या सर्वाधिक थी। जो जितने भी सात उसने वर्ग बताए थे उसमें से सर्वाधिक संख्या किसकी थी? कृषकों की संख्या थी। ओके, तो मतलब उस समय भी जो देश हुआ था तो वो कृषि प्रधान देश हुआ करता था। मौर्य काल में जो है कृषक स्वतंत्र रूप से कृषि करते थे, परंतु राज्य द्वारा जो है सीता अध्यक्ष की देखरेख में जो है कृषि की कार्रवाई करी जाती थी। देखिए, चंद्रगुप्त ने सौराष्ट्र में पुष्यगुप्त वैश्य के नेतृत्व में सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अर्थशास्त्र के अनुसार जो है तीन प्रकार की जो है फसलें उगाई जाती थी उस समय, जिसमें हेमंत जिसे हमें रबी की फसलें कहते हैं, रबी क्रॉप्स कहते हैं, ग्रीष्मिक, ग्रीष्मिक जिसे हम लोग खरीफ की फसल कहते हैं, केदार जिसे जायद की फसलें कहते हैं। तो तीनों प्रकार की फसलें वहां पर उस समय हुआ करती थी। देन हम लोग बात करते हैं उद्योगों के बारे में। तो मौर्य काल में जो है अनेक प्रकार के उद्योग थे, उद्योग थे जो कि राज नियंत्रित होते थे, मतलब राजा, राजा उसको कंट्रोल करता था। देन बात करें मौर्य काल में जो है कर्मांतिक राज्य के उद्योग धंधों का जो है प्रधान नियंत्रक होता था। और बात करें मौर्य काल में वस्त्रोद्योग का जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण था। जो वस्त्रोद्योग थे, मतलब कपड़ों का उद्योग था, जो इंडस्ट्री थी वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो थी। देन बात करें भारत में जो है मौर्य काल, मौर्य काल में सोना निकालने वाली जो है चींटियों, चींटियां भी पाई जाती थी। ओके, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। व्यापार आखिर ट्रेड कैसा होता था? मौर्य काल में व्यापार जल, स्थल व दोनों मार्गों से होता था और व्यापारियों के कफीले चलते थे जिन्हें सार्थ कहा जाता था। व्यापारी कफीलों के नेतृत्व करने वाले को जो है सार्थवाह कहा जाता था। और अर्थशास्त्र के अनुसार चीन का बना जो रेशमी वस्त्र है या चीन पट है वो भारत का लिए जो भारत में जो था वो अधिक अत्यधिक लोकप्रिय था। इससे ये पता चलता है कि चीन से भी हम लोग जो है व्यापार किया करते थे। भारत के पश्चिमी तट पर जो है भरूकच्छ तथा जो सोपारा बंदरगाह, दो पोर्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। कहाँ पर? पश्चिमी तट पर। ओके, और देन बात करें पूर्वी तट पर आपको बंगाल में जो है ताम्रलिप्ति बंदरगाह देखने को मिलेगा, जहाँ से जो है व्यापार किया करते थे। देन मुद्राओं के बारे में बात करें तो मुद्रा के निर्गमन का जो अधिकार है वो लक्षणाध्यक्ष नामक अधिकारों को होता था, इसलिए याद रखना लक्षणाध्यक्ष कैसे मुद्रा यानी कि कॉइन से रिलेटिव है। देख देन बात करें मौर्य काल में जो है मुद्रा सोना, चांदी तथा ताम्र की ढाली जाती थी। मौर्य काल में सर्वाधिक लोकप्रिय मुद्रा जो थी वो चांदी की थी और असली नकली सिक्कों की जांच करने के लिए जो है रूपदर्शक नामक अधिकारी नियुक्त किया जाता था। तो रूपदर्शक क्या करता था? वो असली और नकली सिक्कों की जांच किया करता था। याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं मौर्य कला के बारे में, ठीक है। उस टाइम का जो स्थापत्य कैसे था, उस टाइम की जो आर्ट वो कैसे था। देन मेगास्थनीज के अनुसार जो है पोलीब्रोथा, ये जो कि पाटलिपुत्र का उसको नाम दिया था, ये भारत का सबसे बड़ा नगर था। ओके, उसके अनुसार, किसके अनुसार? मेगास्थनीज के अनुसार। ये गंगा तथा सोन नदियों के संगम पर था और पोलीब्रोथा जो है आठ स्टेडिया लंबा था और जो है पंद्रह स्टेडिया चौड़ा था और नगर के बाहर जो है ये साठ फीट गहरी खाई थी। ओके, नगर के मध्य में जो है उद्यानों से घिरा हुआ राजप्रसाद था। देखिए राजप्रसाद उस समय का भवन होता था, मतलब उसमें क्या होता था, राज दरबार वगैरह बैठालते थे। ओके, तो राज दरबार था जो कि जो सूसा, जो कि पसी, पोलिस, सीरिया के राजप्रसादों से जो था काफ़ी सुंदर था। ओके, उत्खनन में जो है पाटलिपुत्र में कोई भी जो है राजप्रसाद नहीं देखने को मिला है, लेकिन उसके पास के गाँव में ये देखने को मिला है। देखिए फायन ने कहा है कि पाटलिपुत्र के जो राजप्रसाद का वर्णन करते हुए कहते हैं कि जो ये राजप्रसाद है ये पत्थरों से निर्मित था और ये जो मानव द्वारा नहीं बल्कि देवताओं द्वारा निर्मित प्रतीत होता है, ये कहा था फायन ने। ओके, जो कि चीनी यात्री था, आपको ध्यान रखना है। देन गुफाओं के बारे में बात करते हैं कि बराबर बराबर पहाड़ियों में जो है अशोक ने चार गुफाओं का निर्माण करवाया था। उनमें उन्हें आजीविक संप्रदाय के जो साधु हैं उनको दान कर दिया था। और जो नागार्जुनी पहाड़ी पर जो है अशोक के पौत्र, पौत्र की बात कर रहे हैं, पौत्र, पुत्र की नहीं पौत्र, जो उसका मतलब क्या कह सकते हैं, अशोक के, अशोक को जो दादा बोलता था, ओके, वो। देन बात करते हैं जो तीन, तीन गुफाओं का निर्माण करवाया था उन्हें आजीविक संप्रदाय को जो है साधुओं को दान कर दिया था। ओके, ये भी आपको ध्यान रखना है। देन बात करते हैं स्तूपों के बारे में। तो स्तूप बौद्ध धर्म से संबंधित होते हैं। जितने भी आपको स्तूप देखने को मिलेंगे वो सारे आपके बौद्ध धर्म से संबंधित आपको देखने को मिलेंगे। मौर्यकालीन स्तूप में ईंटों से बनाए गए थे और महावंश के अनुसार जो है अशोक ने जो है लगभग चौरासी हजार स्तूप बनाए थे, निर्माण करवाया था। और अशोक द्वारा बनाए गए अनेक स्तूपों में वर्तमान में सिर्फ दो ही स्तूप देखने को मिलते हैं। सांची का स्तूप जो कि कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में, सारनाथ जो कि यूपी साइड या बिहार साइड आपको देखने को मिलेगा, यूपी साइड देखने को मिलेगा। देन बात करें स्तंभ के बारे में, अशोक ने अपने स्तंभ में जो है लाल बलुआ पत्थरों का प्रयोग किया था और लाल बलुआ पत्थर जो है चुनार यानी कि मिर्जापुर तथा मथुरा की पहाड़ियों से लाया गया था। ओके, देन बात करें सारनाथ स्तंभ में जो है चार पशुएं चलते हुए दिखाए गए हैं। ये सारनाथ स्तंभ वही है अपना अशोक स्तंभ। अशोक स्तंभ में आपको अशोक चक्र जो कि हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है, उसमें आपको हाथी, वृषभ और जो हाथी, वृषभ मतलब हिरण और जो अश्व यानी कि घोड़ा और शेर देखने को मिलते हैं। ओके, इन चारों पशुओं के नीचे जो है आपको चौदह तिलियाँ, चौबीस तिलियाँ का वाला चक्र देखने को मिलेगा जो कि हमारा अशोक चक्र है, हमारे झंडे में भी है वो। ओके, सारनाथ में इसी लाट को जो है भारत सरकार के राज के चिन्ह विषय में अश्व और चौबीस जो है तिलियाँ वाला चक्र लिया गया है। मूर्ति कलाओं के बारे में बात करें तो पतंजलि ने अपने महाभाष्य में लिखा है कि जो मौर्य शासक थे वो शिव तथा स्कंद की मूर्तियां बनाकर बेचते थे। और सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रस्तर मूर्ति जो था वो ददी, ददी दीदारगंज जो कि पटना से प्राप्त चामा, चामर ग्रहणी यक्षी की मूर्ति है जो कि छः, छः फीट और नौ फीट इंच लंबी है। ओके, देन बात करें परखम से जो यक्ष की मूर्ति प्राप्त हुई है जिससे जो है सिर टूटा हुआ, जिसका सिर जो है वो टूटा हुआ है। ओके, ध्यान रखना है आप लोग को। पटना तथा मथुरा, अहिछत, गाजीपुर आदि के उत्खनन से जो है मृण मूर्तियाँ प्राप्त हुई हैं। और मृदभांड के बारे में बात करें तो मृदभांड मतलब कि जो आ, मिट्टी के बने हुए बर्तन वगैरह होते हैं उनको उनको मृदभांड कहते हैं, खिलौने वगैरह। राजगृह में जो है नॉर्थ ब्लैक प्लेस्ड वेयर जो है, यानी कि एन वी पी डब्ल्यू के जो है सारे गाढ़े गाढ़े काले रंग के जो है मृदभांड देखने को मिलते हैं। ओके, तो इतना टोटल उनसे आर्ट से रिलेटिव था। अब पूरे साम्राज्य के बारे में आप इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लीजिए जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य भद्रबाहु के प्रभाव में आकर जो है जैन धर्म स्वीकार कर लिया था उसने। और चंद्रगुप्त मौर्य जो है संलेखना विधि द्वारा जो है प्राणों का अंत करा था उसने। याद रखना इंपॉर्टेंट है कि किस विधि द्वारा जो है उसने प्राणों का अंत करा था, तो वो थी संलेखना। ओके, कलिंग युद्ध के बाद जो है अशोक ने धम्म विजय की नीति अपनाई थी। तो धम्म विजय की नीति कब अपनाई थी? कलिंग युद्ध के बाद। मौर्य काल में जो है सिक्का जारी करने के लिए करने का अधिकार जो है लक्षणाध्यक्ष नामक जो है अधिकारी के पास होता था। अशोक के आठवें दीर्घ शिलालेख से पता चलता है कि अशोक ने धर्म यात्रा की जो प्रथा प्रथा प्रारंभ की थी और सर्वप्रथम अपने अभिलेख दसवें वर्ष में जो है उसने बौद्ध गया की यात्रा की थी। और बात करें जो बुलंदी बाग पाटलिपुत्र का प्राचीन स्थान है था, यहाँ से जो है मौर्यकालीन मृण मूर्तियाँ एवं जो है अन्य वस्तुएं प्राप्त हुई हैं। अशोक के जो बारहवें दीर्घ दीर्घ शिलालेख है उसमें पूर्ण रूप से धार्मिक सहिष्णु की बात कही गई है, यानी कि जो रिलीजियस टॉलरेंस है उसकी बात करी गई है। चाणक्य अपने बचपन में विष्णुगुप्त के नाम से जाने जाते थे। विशाखा दत्त के नाटक ग्रंथ है मुद्रा राक्षस, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के जो विशेष रूप का वर्णन करता है, विशेष रूप से उनके जो कार्यकाल है उसका वर्णन करता है। अशोक के दूसरे एवं तेरहवें शिलालेख में जो है संगम राज्य, चोल राज्य और पांडे और चेर, इनका भी उल्लेख देखने को मिलता है। यद्यपि इन अभिलेखों में जो है दक्षिण के दो अन्य राज्य जो है सीतीपुत्र और ताम्रपर्णी लंका का उल्लेख देखने को मिलता है। देखिए गोरखपुर जिले में जो स्थित सोहो गोरा गोरा से जो है एक अभिलेख प्राप्त हुआ है। इससे जो है चंद्रगुप्त मौर्य के समय का माना जाता है और इस अभिलेख में जो है खदान का को देश के संकट काल का उपयोग हेतु सुरक्षित रखने के लिए बारे में जो है प्राचीनतम शाही आदेश है। ओके, क्या हुआ था चंद्रगुप्त मौर्य जब एंड में एंड में उन्होंने जब जैन धर्म धारण करा था, जैन धर्म धर्म का धारण करने का कारण ही उस समय राज्य में अकाल पड़ गया था। इसके कारण उसने आ, मतलब उसका दिल झकझोर गया था, काफ़ी सारे लोग मर रहे थे, भूख से मर रहे थे, तो इसलिए उसने जैन धर्म फिर जाके धारण कर लिया था। ओके, तो इस तरह से कुछ हुआ था। जैसे कि मैंने आपको बोला था कि मैं आपको एक सीरीज़ बताऊंगा जिसमें आपको भरपूर स्टडी मटेरियल भी देखने को मिलेगा और इंटरटेनमेंट का इंटरटेनमेंट होगा। इससे पहले आ, मैंने वो जितनी भी आपको सीरीज़ बताई थी उसकी जो शुरू की दो सीरीज़ थी, आपको सिर्फ उसमें स्टोरी नहीं देखना है, आपको उसमें बहुत सारी चीज़ देखना है जो मैंने आज के लेक्चर में बताई। उसकी सामाजिक स्थितियाँ कैसी थी, आखिर महिलाओं की स्थिति उस समय कैसी हुआ करती थी, कैसे व्यापार वगैरह होती थी, पॉलिटिक्स आखिर कैसे खेली थी चाणक्य जी ने, वो सब आपको पता होना चाहिए। कौन कौन से मंत्री मंत्रियों के क्या क्या नाम थे, क्या क्या खेती वगैरह होती थी और समाज में क्या क्या सामान वगैरह बिकते थे, वो सब आप देखेंगे ना, यही आपका स्टडी मटेरियल तैयार होगा। और ये सारा जो चीज़ है ना, ये जो पूरी पढ़ाई वाला स्टडी मटेरियल आपको तो इस वाली जो सीरीज है इसमें आपको देखने को मिलेगा, जिसका नाम है सुराज्य संहिता। तो इसको आपको पूरे एपिसोड्स देख डालने हैं, इसमें आपको जैसा कि जैसा बुक में भी लिखा है ना, वो वो सारी चीज़ बताएंगे भी अच्छे से, है ना, तो इसको देख लेना आप लोग। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे टेस्ट। तो ब्राह्मी लिपि में का सर्वप्रथम किसने पढ़ा था, तो इसको आपको बताना है कमेंट करके।
अलेक्जेंडर ने भारत पर आक्रमण कब किया था? कौटिल्य के कौटिल्य प्रधानमंत्री थे, किसके थे? और मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। सांची का स्तूप किसने बनवाया था? जल की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए जिस प्रथम शासक ने गिरनार क्षेत्र में जो है झील का निर्माण करवाया था वो कौन थे, बताना है आप लोग को। अभिलेख जिससे ये प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत पर था, ये बताना है आप लोग को। अशोक के शिलालेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था, ये भी बताना है। तो ये इतने क्वेश्चन थे, इन सबके आंसर आपको कमेंट करके बताना है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए फटाफट, और लाइक करिएगा, नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।